गुड आफ्टरनून एवरीवन, कैसे आप सभी? हेलो, वेलकम, स्वागत है आपका Unacademy UGC NET channel पर। मैं Barkha आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। स्टूडेंट, क्या आप मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? पीपीटी क्लियर है, वॉइस क्लियर है? यस yes, तो Public Administration की क्लास आज है और स्टूडेंट जैसे कि मैंने बताया था आपको, एक दिन आपकी क्लास होगी पेपर वन की और दूसरे दिन क्लास होगी पेपर टू की। एक सेकेंड, यस, आवाज़ आ रही है? हम्म, आ रही है। चलिए, तो मैं देख सकती हूँ कि आपको मेरी आवाज़ आ रही है, पीपीटी क्लियर है, सब चीज़ें क्लियर है और एक बार शेयर कर दीजिए स्टूडेंट। हम्म, तो मेरा नाम है Dr. Barkha, मैं Political Science और पेपर वन दोनों की तैयारी आपको करवा रही हूँ students. NTA UGC NET category paper one and paper two political science दोनों की तैयारी आपको करवा रही हूँ। एक दिन हम पेपर वन कर रहे हैं, एक दिन हम पेपर टू कर रहे हैं, ठीक है। मैंने पीएचडी, एमए, एमफिल सब दिल्ली यूनिवर्सिटी से किया है, specialise comparative study, African studies and political science में net क्वालिफाइड हूँ स्टूडेंट, चार साल का एक्सपीरियंस है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया होगा। ये मेरा आ, कोड है, इसको आप लगा सकते हैं अनअकैडमी के किसी भी Subscription पे। चलिए, तो चार साल का एक्सपीरियंस है, PhD, open state level taekwondo medalist, political science, African study, comparative study, इसमें स्पेशलाइजेशन है। चलिए, तो स्टूडेंट दो आ, आपके पास ऑप्शन होते हैं जब आप Subscription लेते हैं तो प्लस और आइकॉनिक। प्लस में मिलता है आपको live classes, quizzes, structured unlimited access. Unlimited access में आपको सारे एजुकेटर की क्लासेस देखने के लिए मिलती है एक ही कोड BS10 से, ठीक है। आइकॉनिक में प्लस के सारे बेनिफिट मिलते हैं, साथ ही साथ personal course, study planner, study material, expert guidance और टेस्ट एनालिसिस मिल जाता है। अपकमिंग स्पेशल क्लास में फोर थर्टी पी एम जो है आपकी एक क्लास होगी पेपर वन हायर एजुकेशन की, उसको ज़रूर लीजिएगा। और रिकॉर्डेड सेशंस आप मेरे सारे देख सकते हैं। डेली आप जो है क्लासेस होती हैं साढ़े आठ बजे अभी पेपर टू की क्लासेस चल रही हैं। यूनिट नंबर सेवन हम कंप्लीट करने वाले हैं। यूनिट वाइज जो है यूनिट वन टू टेन वहाँ पर मैं करवा रही हूँ एमसीक्यूज़, ठीक है। अगर आपने नहीं लिया वो क्लास तो ज़रूर देखा करें, एट थर्टी ए एम। मेरी प्रोफाइल अनअकैडमी पर लिंक दिया होगा, इस तरह से दिखती है, उसको फॉलो कर सकते हैं। स्पेशल क्लास एकदम फ्री होती है, उसको फॉलो कर सकते हैं। इंटरेक्टिव होती है, poll session, raise and option, notes मिल जाता है, कहीं से भी क्लास आप देख सकते हैं। वैज्ञानिक प्रबंधन सिद्धांत है क्या, आपको पता है F.W. TYLOR ने जो है ये थ्योरी दी थी, ठीक है। और ख़ास तौर पर scientific management theory इसको, ठीक है, या फिर scientific management theory और डेवलपमेंट इसको बोला जाता है। स्टूडेंट, शुरुआत में हम देखते हैं कि सबसे पहले जो है Taylor का माना जाता है कि Taylor ने जो है अपना साइंटिफिक थ्योरी दी, कुछ थ्योरी सिद्धांत बनाए, फैक्ट्री में इन्होंने कुछ कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए, उसके आधार पर कुछ कुछ थ्योरीज अपनी दी हैं, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको एक फैक्ट बताना चाहूँगी। हेनरी फेयोल जो है ना, हेनरी फेयोल पहले व्यक्ति हैं। हमारे बुक्स के अकॉर्डिंग, सिद्धांत के अकॉर्डिंग Taylor माने जाते हैं पहले सिद्धांतकार, लेकिन हेनरी फेयोल ने Taylor से भी पहले कुछ थ्योरीज दे दी थी, ठीक है। उनकी थ्योरीज हालांकि लॉन्च बाद में हुई, इस वजह से वैज्ञानिक प्रबंधन का नाम पहले आता है, ठीक है। चलिए, तो 20वीं शताब्दी के दशक में Taylor ने वैज्ञानिक प्रबंधन का प्रतिपादन किया। लाइक एंड शेयर कर दीजिए। हेलो प्रेम भाई मीना। तो सबसे पहले Taylor ने 20वीं शताब्दी में एक वैज्ञानिक प्रबंधन या scientific management theory का विकास किया और यह पहला सामंजस्यपूर्ण या सिस्टमैटिक सिद्धांत इसको बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन शुरुआत करने वाले Taylor नहीं थे। इस सिद्धांत की शुरुआत जो है किसने, चार्ल्स बेबेज, हेनरी टाउन्स और हेल्सी एंड मेटकॉफ, इन जो सिद्धांतकार थे ना, इन्होंने भी ये थ्योरी जो है वो स्टार्ट कर दी थी, ठीक है। scientific management वाली कुछ कुछ theories दी थी, लेकिन एक सिस्टमैटिक वे में जो थ्योरी आई, ठीक है, वो सबसे पहली Taylor की आई, इसलिए उनका नाम फेमस है, ठीक है। इन्होंने, मेटकाफ ने, हेल्सी ने कुछ कुछ पद्धतियां विकसित करी थी, पूरा सिद्धांत विकसित नहीं किया था, समझे। तो वैज्ञानिक प्रबंधन जो शब्द था वो सबसे पहले लुई ब्रैंडेज ने गढ़ा था, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, फैक्ट है, ये आपको पता होना चाहिए। सांगठनिक कुशलता, वित्त को बढ़ावा देने के लिए इस शब्द का प्रयोग और वैज्ञानिक पद्धति तकनीकों पूर्ण रूप से क्रमबद्ध व्याख्या करने के लिए, मतलब सिस्टम सिस्टमैटिक और साइंटिफिक जो तकनीक अपनाई, जैसे मैं पहले ही बता चुकी हूँ, वो आपकी Taylor ने अपनाई थी, ठीक है। और इसको टेलरवाद के नाम से भी जाना जाता है। फेमस है इनकी बुक्स कौन कौन सी है, a piece rate system, shop management, art of cutting metal and principle of scientific management, ठीक है। A piece rate system, shop management, art of cutting metals, principle of scientific management, ये इनकी कुछ theories हैं जो इन्होंने दी हैं, ठीक है। इनका जन्म ना यहाँ पे हुआ था।
पेंसिल्वेनिया में। कभी पूछ ले क्योंकि फैक्चुअल काफ़ी आ जाते हैं आपके क्वेश्चन। पेंसिल्वेनिया में हुआ था 1856 में, ठीक है, 20 मार्च 1856 में। और इनके ना आईज में एक इनकी घटना मैं बताती हूँ, आईज में इनके प्रॉब्लम हो गई थी। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है ये तेल के दिए से पढ़ाई करते थे, मिट्टी के तेल का दिया नहीं होता जो मिट्टी का तेल वाला पुराने ज़माने में जो होता था, अगर उसमें ज़्यादा देर तक पढ़ाई करो ना या ज़्यादा देर तक उसका उससे पढ़ाई करो तो ऑफ कोर्स आपकी आंखों पे जोर पड़ता है और आपकी आईज इफेक्टेड होती है। तो उसमें ज़्यादा पढ़ाई करने की वजह से इनकी आईज जो है वो ख़राब हो गई थी, ठीक है। ये एक फैक्ट है जो शायद किसी बुक्स में बहुत ज़्यादा नहीं मेंशन किया गया है। बहुत सालों तक इन्होंने बिना वेतन के भी काम किया, ठीक है। एक मिडवेल स्टील कंपनी थी, इसमें इन्होंने श्रमिक के रूप में काम किया था, मिडवेल स्टील कंपनी, ठीक है, श्रमिक से शुरू किया था। गुड आफ्टरनून जी। बाद में इन्होंने इसी कंपनी में, ठीक है, आगे जाकर इसके मैनेजर बन गए थे और इसका प्रबंधन बहुत अच्छे से इन्होंने किया था, ठीक है। और ख़ास तौर पर इन्होंने टूल मैनेजमेंट, टूल यंत्र और उपकरणों का आविष्कार किया और कैसे उपकरणों का इस्तेमाल करके गति में बढ़ोतरी की जा सकती है किसी भी प्रोडक्ट की, ठीक है, मतलब प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छे से सस्ते में कैसे बनाया जाए वो इन्होंने इन्वेंट किया था। यहाँ पे student the engineer is an economist एक पेपर प्रस्तुत किया था। पेपर का नाम बता देती हूँ मैं, ठीक है, द अमेरिकन, ये पूछ लेता है student, the American Society of Mechanical Engineer के समक्ष एक पेपर प्रस्तुत किया। उस पेपर का नाम था 1886 में द इंजीनियर is an economist, ठीक है, एक second, hmm, engineer is an economist, ये इन्होंने पेपर प्रस्तुत किया था अपना, ठीक है, the engineer is an economist. ये पेपर याद रखना, बहुत कम बुक्स में है ये पेपर का मेंशन, ठीक है। ये आपका टेलर ने दिया था। इसके बाद वो थोड़ा सा खास तौर पर फेमस ये क्यों हुए थे ना, फेमस उसी कारण से हुए थे कि इन्होंने अलग-अलग टूल्स कैसे इस्तेमाल करने हैं, औजार की कटाई कैसे करनी है, और स्टील गर्म करके कैसे जो है, अ, उपकरणों का आविष्कार किया, नए-नए उपकरणों का, उसी के लिए ये फेमस ज़्यादा माने जाते हैं, ठीक है। हालांकि इन्होंने सिस्टमेटिक पूरा गति का अध्ययन, लाइट का अध्ययन, वो सब किया, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो इसका उदय और विकास जो है टेलर के अलावा Gantt, L H Gantt, Emerson, F B Gilbreth, L C G Barth, Thomson, Cook and Hathaway, ये सब भी, अ, वैज्ञानिक प्रबंधन के साथ जुड़े हुए हैं। औद्योगिक और सरकारी दोनों ही गठ, अ, संगठनों के प्रशासनिक विचार और प्रणाली के ऊपर इसका प्रबंधन का प्रभाव पड़ा था, ठीक है। चाहे वो scientific management, एडमिनिस्ट्रेटिव, इंडस्ट्रियल हो, प्राइवेट हो या पब-, अ, गवर्नमेंट सेक्टर हो, दोनों ही पे scientific management का असर जो है वो पड़ा था। इसका मूल विषय, बेसिक थीम क्या थी according to Taylor? The true science. True science क्या था? सच्चा विज्ञान है जहाँ पे स्पष्ट रूप से निर्धारित कानूनों नियमों पर आधारित हो और हर प्रकार के संगठन पर सार्वभौमिक रूप से लागू हो, यानी कि यूनिवर्सलाइजेशन, ठीक है। मतलब एक ही कानून, एक ही जैसे नियम हर जगह, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो, सभी सेक्टर पर एक जैसे कानून अप्लाई हो और एक जैसे कानूनों का एक जैसा रिजल्ट भी आपको मिले, ठीक है। नाम, बुक्स के नाम जरूर याद रखना, a piece rate system, shop management, the art of cutting metal and the principle of scientific management. चार बुक हैं इनकी फेमस, ठीक है। अ पीस रेट सिस्टम में इन्होंने क्या बताया है? इन्होंने एक नई व्यवस्था जहां पर समय का अध्ययन किया।
ठीक है, आई थिंक यहाँ पे मैं बुक्स के पास ही चले जाते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा समझा देती हूँ। पीस रेट सिस्टम में इन्होंने क्या बताया है स्टूडेंट? पीस रेट सिस्टम में इन्होंने समय का अध्ययन किया, कितने समय में कोई कितना दर से काम कर सकता है, इतने समय में इतना शर्ट बना सकता है, ठीक है। तो ऐसा इन्होंने फिक्स किया कि इतने समय में इतना ही बनाए, अगर कोई ज़्यादा बनाता है तो उसके लिए उन्होंने एक्स्ट्रा प्राइस भी मिल सकता है, ऐसा भी किया, ठीक है। दूसरा इन्होंने क्या किया, अंशों के कार्यों के भिन्न भिन्न दर, कोई कितना दर से काम करता है, ठीक है, कितना समय में काम करता है, कितना दर से काम करता है, ठीक है, एक मानक ताकि निर्धारित हो जाए। और थर्ड था कितना भुगतान व्यक्ति को करना चाहिए। मतलब देखो, सबसे पहले एक शर्ट कितना टाइम में बन सकता है, तो दो शर्ट कितना टाइम में बन सकता है, दर हो गया, ठीक है, ये समय हो गया, कितना टाइम, कितना ए इतने टाइम में कितना प्राइस, कितना टी शर्ट बन सकता है, ये हो गया दर, ठीक है। आई होप सो दर आप समझ पा रहे हैं कितना दर से बन सकता है। एंड भुगतान, कितना पैसा कितने प्रोडक्ट में लग रहा है और उसका कितना जो है प्राइस होना चाहिए और मजदूर को कितना प्राइस मिलना चाहिए, ये तो इन तीनों चीज़ों की बात किसमें की गई थी स्टूडेंट? आपके पीस रेट सिस्टम बुक में की गई थी, ठीक है। समय का, दर का एंड भुगतान की, याद रखना, समय, दर एंड भुगतान, इन तीनों की बात की गई आपके पीस रेट सिस्टम बुक में। शॉप मैनेजमेंट में टेलर ने कार्यशाला संगठन और प्रबंधन तंत्र के विस्तार से चर्चा करी, ठीक है, कि कोई वर्कशॉप किस तरह के होने चाहिए, उसका मैनेजमेंट किस तरह से होना चाहिए, वर्कशॉप का मैनेजमेंट, ठीक है। इस पर इन्होंने क्या क्या बोला कि कितना कोई काम करेगा तो कितना पैसा उसको मिलेगा, ठीक है, कितना, ताकि लागत कम हो, फायदा ज़्यादा हो, ठीक है, किस तरह से वैज्ञानिक पद्धतियों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए, कौन कौन से मानक इस्तेमाल किए जाने चाहिए, ठीक है, और श्रमिकों के बीच में दोस्ताना रिलेशन होना चाहिए, ये शॉप मैनेजमेंट में उन्होंने बात करी, ठीक है। अभी हम आएंगे इस पे। गति और समय का अध्ययन भी इन्होंने किया स्टूडेंट, उस पर भी आएंगे।
आई होप सो कि मैं थोड़ा थोड़ा सा आपको ऐड करके बता रही हूँ। पेपर टू है Political Science है ये, ठीक है। एक दिन पेपर वन पढ़ाऊंगी, एक दिन पेपर टू पढ़ाऊंगी, क्लियर है? प्रकार्यात्मक फॉरमैनशिप क्या है वो भी आपको बताना है, इंपॉर्टेंट है। प्रक्रियात्मक फॉरमैनशिप क्या होता है स्टूडेंट, इनका बेसिक थीम है ये प्रकार्यात्मक फॉरमैनशिप। इसमें है ना ये बोला जाता है कि एक व्यक्ति एक ही बॉस से के अधीन होता है, ठीक है। और पहली बार इन्होंने ऐसा किया कि एक व्यक्ति एक बॉक्स के अधीन ना होकर ना चार बॉस के, टोटल आठ बॉस के अधीन हो, और उसमें भी चार चार में डिवाइड हो। चार कौन से हो गए? गैंग बॉस, नाम याद कर लेना, रिपेयर बॉस, स्पीड बॉस और इंस्पेक्टर। ये चार बॉस नाम बताए हैं, चार बॉस के नाम बताए हैं, ठीक है। थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा लिखा है मैंने, but gang boss, repair boss, speed boss and inspector, ठीक है। चार को योजना बनाने की जिम्मेदारी सौंपी गई। चार क्या करेंगे? योजना बनाएंगे। प्रक्रियात्मक फॉरमैनशिप की बात कर रही हूं मैं यहाँ पर। और बाकी चार लोग बाकी काम करेंगे, ये चारों चार काम करेंगे, ठीक है। अब कौन कौन से गुण जो है एक अच्छे प्रक्रियात्मक फॉरमैनशिप में होना चाहिए उसकी बात मैं आगे करूंगी। अभी हम आ जाते हैं अपनी पीपीटी पर वापस, ठीक है। वैज्ञानिक प्रबंधन का सरोकार किससे है? औद्योगिक संगठन की प्रबंधकीय प्रथाओं और उत्पादन प्रक्रियाओं में वैज्ञानिक पद्धतियों के प्रयोग से, ठीक है। मतलब साइंटिफिक, हाँ इंस्पेक्टर से सवाल आया था, आता है, इंस्पेक्टर से आया था, ओके, फोर्थ था वो इसका। ये पूछ लेता है ना कि उसको कैसा होना चाहिए इंस्पेक्टर को, इस तरह के क्वेश्चन आ जाता है। तो इस संगठन ने निम्नतम स्तर पर ध्यान केंद्रित किया, ठीक है, लोएस्ट लेवल पर भी अपना ध्यान केंद्रित किया था। इसका लक्ष्य क्या था वैज्ञानिक प्रबंधन का? क्या काम है? बॉस वाला काम करता है ये, ये पूछा था तो बॉस वाला काम करता है।
ठीक है, बॉस होता है ये। योजनाओं को लागू करना, योजनाओं को लागू करना, ठीक है, इन चारों का काम क्या है? योजनाओं को लागू करना। कोई नियम कानून बनाए हैं तो वो सही तरीके से लागू हो, ये इनका काम है। तो भौतिक प्रति काम की भौतिक प्रकृति को यहाँ पे देखा गया, ठीक है। इसका लक्ष्य क्या था वैज्ञानिक scientific management का, कि कल पेपर वन का थ्योरी पढ़ा दीजिएगा। हाँ, कल पेपर वन का थ्योरी है, इंडियन लॉजिक वाला। प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष क्या होता है वो बताऊंगी, ठीक है। प्रत्यक्ष वाला आपका सिक्स इन्फ्रेंस में से पहला इन्फ्रेंस कल होगा, Indian logic, logical reasoning. Higher education की क्लास साढ़े चार बजे आज है, ठीक है, एमसीक्यू है स्पेशल ऐप पे। चलिए आ जाइए। तो लक्ष्य और भौतिक प्रकृति, कर्मचारियों के शारीरिक और प्रकृति के बीच संबंध का अध्ययन वो करते हैं, ठीक है, कि इंसान का शरीर है तो वो कितना काम कर सकता है और उसे क्या क्या भौतिक परिस्थितियां चाहिए काम करने के लिए। जैसे अच्छी लाइट चाहिए, अच्छा प्रबंधन चाहिए, लाइट रोशनी के साथ साथ आपको हवा भी मिलनी चाहिए, आपका फ्रेंडली एनवायरनमेंट होना चाहिए, है ना। तो ये सारी चीज़ें वैज्ञानिक प्रबंधन में देखी गई। इसने सांगठनिक कुशलता और मितव्ययता में सुधार लाने के लिए विशिष्टीकरण और पूर्व सूचनीयता तकनीकी के तर्कसंगत होने पर बल दिया, ठीक है। तो स्पेसिफिकेशन होना चाहिए, कैसा संगठन जो है कुशल, मितव्यय, मितव्यय हो गया स्टूडेंट कम खर्चा, कम खर, मतलब खर्चा कम हो और आपको पहले से तकनीकी क्षमता का पता हो कि इतने लोग इतना प्रोडक्ट बना सकते हैं, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपको एक आइडिया एस्टिमेशन होगा, तो आपका ऑफकोर्स प्रोडक्ट की अच्छी उत्पादन हो पाएगा, अच्छा उत्पादन हो पाएगा। ज्यादातर देखा गया है कि मजदूर क्या होते हैं, काम चोर जैसी घटनाएं, काम चोरी जैसी घटनाएं, मतलब कुछ लोग काम नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। तो वो उसमें क्या होता है, उसमें उत्पादन बाधित होता है, मतलब जो टाइम का अनुमान आपने लगाया होता है वो अनुमान गलत पड़ जाता है, क्योंकि आपको लगता है कि एक दिन में दस शर्ट हर कोई बंदा सिलेगा तो इतनी शर्ट हो जानी चाहिए, लेकिन क्या होगा, कुछ लोग बीमार भी हो सकते हैं, कुछ लोग हो सकते हैं किसी का मन नहीं करे तो वो आठ की जगह नौ ही शर्ट, दस की जगह नौ ही शर्ट सिले या आठ ही शर्ट सिले, है ना, कुछ भी हो सकता है। तो उससे क्या हुआ, आपके जो एस्टिमेशन है वो गलत हो जाता है। तो इस परिघटना को, चोरी को, काम चोरी को इन्होंने दो भागों में बांटा है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। एक है नेचुरल थेफ्ट, स्वाभाविक काम चोरी, एक है व्यवस्थित काम चोरी। अब ये क्या होता है? स्वाभाविक काम चोरी होता है स्टूडेंट कि हमारे स्वभाव में आप कितना भी हमें बोल लो, हम तो करेंगे ही करेंगे, ठीक है, आप परिश्रम नहीं करना चाहते। Unit number nine, public administration, F W Taylor. बारह बजे होता है, ग्यारह बजे नहीं। तो पहली काम चोरी क्या थी? व्यक्तिगत कारक पे है, जैसे आराम से काम करना। कुछ लोग होते हैं ना धीरे धीरे काम करते हैं जानबूझ के, जबकि एक व्यक्ति का काम करने का दर दस शर्ट होना चाहिए, लेकिन कुछ लोग क्योंकि धीरे काम होती है करते हैं तो उनके वजह से क्या होगा, सही रिजल्ट नहीं आ पाएगा। तो ये पहली काम चोरी क्या है, लोग कुछ लोग आराम आराम से काम करते हैं, ज्यादा परिश्रम नहीं करना चाहते। इस प्रकार की आदतों की वजह से इफेक्ट पड़ता है आपके उत्पादन पर। जबकि दूसरी काम चोरी किस तरह की है? दूसरी काम चोरी है व्यवस्थित काम चोरी। व्यवस्थित काम चोरी का मतलब है और संगठनिक और सामाजिक कारणों का परिणाम, ठीक है, मतलब सोशल फैक्टर। आपके कुछ भी हो सकते हैं, हो सकता है आपके घर में कोई बीमार हो उस वजह से आप नहीं आ पाए, या आपकी खुद की तबीयत खराब हो, या आपका, ठीक है, सोसाइटी समाज के, ठीक है, या संगठन में कोई ऐसा नियम है जिसकी वजह से, या कोई मशीन खराब हो गई है, तो ये दूसरा हो गया व्यवस्थित काम चोरी। तो कुशलता बढ़ाने के लिए वैज्ञानिक तकनीक से काम चोरी को कम करने की जरूरत थी, जिस पर टेलर ने काम किया। तो उसके लिए इन्होंने तीन कल्पनाएं, तीन परिकल्पनाओं का निर्माण किया, ठीक है, जिसके प्रयोग से क्या किया जा सकता है, वैज्ञानिक प्रबंधन को बढ़ाया जा सकता है, अच्छा किया जा सकता है। वैज्ञानिक पद्धति के प्रयोग से क्या किया जा सकता है, सांगठनिक कार्यप्रणाली का उन्नत की जा सकती है, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशनल मेथोडोलॉजी अपग्रेड की जा सकती है। एक अच्छा मजदूर काम का शुरू करने वाला नहीं बल्कि प्रबंधक का निर्देश मानने वाला मजदूर होता है। इन्होंने क्या बोला है कि एक अच्छा मजदूर कौन होगा? वो नहीं होगा जो काम करता है, वो होगा जो अपने बॉस की बात मानता है, ठीक है, तो अपने बॉस की बात माननी चाहिए। हर मनुष्य आर्थिक मनुष्य है, ठीक है, यहाँ पे इसकी आलोचना होती है, इस वजह से हर मनुष्य को इन्होंने आर्थिक मनुष्य बोला है। क्या बोला है? जैसे कोई एक्स्ट्रा काम अगर करता है, दस शर्ट की जगह अगर कोई ग्यारह शर्ट बना देता है तो एक शर्ट एक्स्ट्रा बनाने के लिए उसको क्या दिया जाए? इंसेंटिव दिया जाए, ठीक है, उसको एक्स्ट्रा पैसे दिए जाए। तो इससे क्या होगा, जो कोई गरीब है जिसको ज़्यादा ज़रूरत है उसको हिम्मत, मतलब अगर उसमें नहीं भी होगा हिम्मत तो भी वो काम करेगा, ठीक है। तो आर्थिक मनुष्य होने के कारण वो लालच में जो है सामने वाला काम करेगा। इससे क्या होगा, आपका प्रोडक्ट में बढ़ोतरी होगी, काम चोरी कम होगी, क्योंकि उसको पता है कि अगर वो ज़्यादा शर्ट बना देगा जितना रिकमेंड किया है उससे ज़्यादा बनाएगा तो उसको फ़ायदा होगा, है ना। तो इस वजह से ये आर्थिक मनुष्य उसने बोला है, आर्थिक कारकों से प्रेरित है ये बोला है। तो चार तरह के सिद्धांत दिए वैज्ञानिक प्रबंधन के लिए। पहला, develop science for each component of human work, ठीक है। पहला है rule of thumb method, important है ये चार सिद्धांत, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। रूल ऑफ थंब क्या है कि कोई भी काम जब करें तो कैसे करें, साइंटिफिक तरीके से करें, सिस्टमैटिक तरीके से करें, तो वो हो गया रूल ऑफ थंब, मतलब एकदम सही सटीक तरीके से काम करना, रूल ऑफ थंब सिद्धांत, साइंटिफिक तरीके से काम करना। दूसरा है मजदूरों को शिक्षित, प्रशिक्षित और विकसित करना। दूसरा सिद्धांत क्या है, मजदूरों को क्या किया जाए, पहला rule of thumb rule use किया जाए। दूसरा इन्होंने बताया कि मजदूरों को प्रशिक्षित किया जाए, स्किल और एक्सपीरियंस बढ़ाया जाए उनका, ताकि, ठीक है, मतलब ट्रेनिंग दी जाए ताकि उनकी परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके, ठीक है। तो दूसरा हो गया प्रशिक्षित किया जाए। तीसरा है right man for right job, ठीक है। एक ऐसा नहीं है कि कोई मजबूरी में पेंटर को आप क्या करवा रहे हो, सामान ढोने वाला काम करवा रहे हो, या फिर पेंटर से बढ़ई वाला काम करवा रहे हो, ठीक है, मतलब कारपेंटर वाला काम करा रहे हो। तो कारपेंटर पे कारपेंटर पेंटर वाला काम नहीं कर सकता, पेंटर कारपेंटर वाला काम नहीं करता। तो जो जिसके अनुसार जिस जो जिस चीज में निपुण है उससे वही काम लिया जाए, ठीक है। Right man for right job, पहला है रूल थंब, दूसरा है प्रशिक्षण, ठीक है, ट्रेनिंग, तीसरा right man for right job, and fourth है इसका डिवीजन ऑफ वर्क। काम का बंटवारा जरूर होना चाहिए, मतलब एक व्यक्ति है जो कॉलर बनाएगा, एक व्यक्ति है जो शर्ट को पॉकेट्स बनाएगा, ठीक है, एक व्यक्ति है जो ये स्लीव्स बनाएगा, ठीक है, बाजुएं बनाएगा। तो सारे का जिम्मेदारी का हिस्सा बांट दिया जाएगा काम का, ठीक है, बांट दिया जाए।
तो ये सारा कैसा होना चाहिए? अगर ये चार तरीके आप इस्तेमाल करते हैं तो सिस्टमैटिक, इसको साइंटिफिक तरीका बोला जाएगा। I hope so कि ये चार तरीके आपको याद रहें। वेरी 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 इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट ये चारों तरीके, ठीक है। तो होप सो। अब आठ तरह के फंक्शनल फॉरमैनशिप की बात ये करते हैं, जैसे कि मैंने आपको एक बताया था, एक तो ये चार हो गया, आठ तरह का फंक्शनल फॉरमैनशिप देख लो आप कौन कौन से हैं। चार मैंने बताए थे और चार बताए थे। चार क्या करेंगे, आठ पर्यवेक्षक में से चार देख लेते हैं। आठ मजदूर कार्यात्मक फॉरमैनशिप और फॉरमैन और पर्यवेक्षण और मार्गदर्शक किया जाता है आठ लोगों के द्वारा। इस तरह उन्होंने एक पर्यवेक्षक को व्यवस्था को खारिज किया, मतलब जो एक पर्यवेक्षक होते हैं, एक आपके बॉस होते हैं, उसको इन्होंने खारिज किया। और इसमें क्या किया इन्होंने, निर्देशों में एकता, एक रेखीय पद्धति, सैनिक संगठन, इन सबको लाए, ठीक है। इन्होंने क्या बोला, एक मजदूर को सिर्फ एक से श्रेष्ठतर से आदेश प्राप्त होना चाहिए, एक मजदूर को सिर्फ एक श्रेष्ठ श्रेष्ठतर से प्राप्त होना चाहिए। हालांकि ये आठों के आठों आपको क्या देंगे, इंस्ट्रक्शंस देंगे, ठीक है, लेकिन आदेश होंगे तो आठ, ठीक है, कि आठों से दिया जाना चाहिए, लेकिन एक श्रेष्ठतर से ही उसको वो मिलेगा। जैसे मान लो एग्जाम्पल मैं बताती हूँ, यहाँ पे मैं क्या कहना चाह रही हूँ। मान लो आप एक है रूट क्लर्क, एक है निर्देश क्लर्क, एक है समय लागत, एक है कारखाना अनुशासन, ठीक है। तो ये चार हो गए जो योजना कक्ष में बैठते हैं और योजनाएं बनाते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या कहना चाह रही थी स्टूडेंट पहले कि एक से ही प्राप्त हो, जैसे कोई अगर शर्ट बनाता है तो उस शर्ट बनाने वाले को कोई एक जो है वो बताए कि हाँ आपको ऐसा करना है, ठीक है, कितनी शर्ट बनानी है, क्या करना है, एक इंस्ट्रक्शन देके जाएगा। कार्यक्रम व रूट क्लर्क आपका बताएगा आपको क्या काम करना है, निर्देशन निर्देश देगा आपको वो काम कैसे करना है, समय लागत बताएगा कितने समय में आपको कितना काम करना है, और कारखाना अनुशासन बताएगा किन किन नियमों का पालन करते हुए आपको वो काम करना है, ठीक है। देखो निर्देश एक ही दे रहा है बट आठ निर्देश आ रहे हैं ऊपर से, ठीक है, एक के साथ आठ भी आ रहे हैं। एक वाले को वैसे ये मना करते हैं कि एक नहीं होना चाहिए, अलग अलग मजदूरों से आठ जो है बॉस से उसको इंस्ट्रक्शन मिलेगा। ठीक है, पहला काम का निर्देश मिलेगा, दूसरा निर्देश के आपको कैसे काम करना है इंस्ट्रक्शंस मिलेंगी, देन कितने देर में कितना काम करना है, एंड अनुशासन कौन कौन से नियमों का पालन करते हुए आपने काम करना है। तो यहाँ पर दो तीन तरह के बॉस होते हैं, एक होता है ग्रुप बॉस, एक होता है चार बॉस होते हैं जिनका काम कार्य करवाना होता है, करवाना। ठीक है, group boss, speed boss, inspector boss and repair boss. ठीक है, ग्रुप बॉस, अच्छा ग्रुप है ये, गैंग बॉस है, गैंग बॉस है, टोली बॉस, हाँ वही गैंग और टोली, गैंग आ जाए, ग्रुप आ जाए, टोली आ जाए तो एक ही मतलब है। ठीक, ठीक है, ग्रुप बॉस हो गया, टोली बॉस हो गया, जो एक पूरा दस लोग उसके अंडर होंगे और उनको वो निर्देश देगा। स्पीड बॉक्स हो, बॉस हो गया कि कितना स्पीड से, कितना गति से आप काम कर रहे हैं वो चेक करेगा। मतलब क्या आपने एक घंटे में चार शर्ट बनाई कि नहीं बनाई, या फिर दो शर्ट बनाई कि नहीं बनाई। ठीक है, तो आप दस घंटे में दस शर्ट बना पाओगे कि नहीं बना पाओगे, वो इस चीज़ को देखेगा कि कितनी स्पीड से आप काम कर रहे हो, सही से कर रहे हो या नहीं कर रहे। एक होगा इंस्पेक्टर, निरीक्षण करेगा कि आपने काम सही से किया है या नहीं, परफेक्टली किया क्या नहीं, ऐसे तो नहीं कि कुछ भी आप जल्दी जल्दी के चक्कर में गलत मलत काम किए जा रहे हैं। फिर होता है रिपेयर बॉस, अगर कोई गलती हो गई है तो उसको बताएगा कि आपने ऐसे करना है। ठीक है, रिपेयर बॉस आपके रिपेयर का काम करेगा। ठीक है, कोई गलत हो गया है तो उसको रिपेयर का काम करेगा। तो हर कोई उसको इंस्ट्रक्शन देगा। ठीक है, आठ बॉस हैं, चार उसमें से नियम बनाएंगे, चार चार योजना बनाएंगे और चार लागू करेंगे। ठीक है, ये जो चार थे ना, ये योजना बनाएंगे और ये जो चार है ये उस योजना को लागू करेंगे, अप्लाई करेंगे। ठीक है, ये चीज ध्यान रखना student, very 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 important है। तो आठ बॉस से जो है आपका काम अच्छे से हो पाएगा। ठीक है, अब है मोशन स्टडी, गति का अध्ययन। कैसे जो है गति का अध्ययन किया जाता है। यहाँ पे स्टूडेंट देखिए, औजार और कच्चे साधन, माल, हस्त, शारीरिक गति, ठीक है, इन सब पर ध्यान देकर ये देखा गया कि कैसे सर्वश्रेष्ठ तरीके से स्पीड को बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, कैसे स्पीड को बढ़ाया जा सकता है। मतलब जहाँ पे टेन शर्ट बन रही है वहाँ पे इलेवन कैसे किया जाए। अगर औजारों में बदलाव किया जाए, मतलब जैसे मान लो मशीनें, नई मशीन ला के दे दी जो ज़्यादा स्पीड से चल रही हैं, ठीक है, कच्चे साधन अच्छे कर दिए, रोशनी अच्छी कर दी, क्या उससे गति बढ़ेगी? अच्छे आपको माहौल अच्छा दे दिया, क्या आपके उससे तो ये सब चीज़ उन्होंने गति अध्ययन में करी। फिर होता है समय अध्ययन, काम खत्म होने का समय को निर्धारित करने के लिए ये आया था, ठीक है। गति अध्ययन के बाद समय अध्ययन आया, ये सीक्वेंस याद रखना, गति अध्ययन फिर समय अध्ययन। इसके लिए इन्होंने स्टॉप वॉच तकनीक का यूज किया, मतलब इतना टाइम में इतनी शर्ट, मतलब सिक्सटी मिनट में कितनी शर्ट बनी है वो चेक करेगा ना वो आपका कार्यात्मक फॉरमैनशिप वाला। तो स्टॉप वॉच एक एक घंटे की मान लो स्टॉप वॉच लगा दी कि एक घंटे में देखा जाएगा, हर बार चेक किया जाएगा कि आपने कितना प्रोडक्ट का निर्माण कर दिया है, ठीक है। तो इसके लिए स्टॉप वॉच आपको पता है ना, जैसे हम वॉच में लगा देते हैं, टाइमर सेट कर देते हैं, ठीक है, और देखते हैं कि कितना टाइम में कौन कितना काम कर रहा है, तो स्टॉप वॉच तकनीक। फिर आता है आपका गति और समय अध्ययनों के द्वारा पीस रेट सिस्टम कितना भुगतान किया जाए उसका देखा जाता है, मतलब एक शर्ट पे कितना पैसा लागत लगी, उसके लिए कितना मजदूरी, मजदूर को कितना दिया गया, ठीक है, उसके बाद उसको कितने में बेचा जाए, टैक्स वगैरह लगा के, अपना बिजली का खर्चा ये सब निकाल के, फिर ठीक है, तो कितना उसको बेचा जाए। जैसे सौ रुपये की शर्ट है तो कम से कम वो आठ सौ नौ सौ की बिकती है स्टूडेंट, ठीक है। तो अगर और अगर सौ रुपये में कोई चीज़ मिल रही है ना एट का, इसका मतलब वो कितनी सस्ती बनी होगी, आप खुद सोचो। अगर जो सौ सौ दो सौ वाली शर्ट आपने कभी खरीदी है या टी शर्ट खरीदी है तो आप ये सोचो कि उसका कपड़ा कितने का होगा, फिफ्टी रुपीज़ का होगा कम से कम, लागत उसमें दस या बीस रुपये ऐसे होगी, इस तरह से होगा, ठीक है। और तीस रुपये में उनका फ़ायदा या दस रुपये फ़ायदा ऐसा कुछ मिल रहा होगा, तो बहुत सस्ता, ठीक है, ये होता है। पीस रेट सिस्टम के तहत मजदूरों का मानक तय किया जाता है और बोनस की बात की जाती है, ठीक है। मतलब जो जितना पीस रेट बनाएगा, जो जितना ज़्यादा पीस बनाएगा, पीस रेट सिस्टम में यही है, अगर आप ग्यारहवा पीस बनाते हैं तो एक पीस पर आपको फ़ायदा सौ रुपये एक्स्ट्रा मेहनताना, मेहनत का मिलेगा, इंसेंटिव मिलेगा, तो वो हो गया पीस रेट योजना, ठीक है। तो मजदूरों को अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करने का मौका यहाँ पे मिलेगा और वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बनाने की कोशिश फिर यहाँ पर करेंगे, ठीक है। उस वजह से कंपनी को भी मुनाफा होगा और मजदूर को भी मुनाफा होगा।
अगर कोई इतना सब करने के बाद वैज्ञानिक प्रशिक्षण, ट्रेनिंग, इलेक्शन, डेवलपमेंट सब हो गया, सारी चीज़ें अच्छी चल रही है, लेकिन फिर भी अगर कोई अच्छे से काम नहीं करता है स्टूडेंट, तो उसको निकाल भी दिया जा सकता है, ठीक है। निकालने के लिए भी टेलर बोलते हैं। अगर कोई काम का फिर भी अनिच्छुक है, सही से काम नहीं कर रहा है, तो अनिच्छुक उसको निकाल भी दिया जा सकता है। यही इसका पुरस्कार और असफलता पर दंड है, ठीक है। मतलब आप अगर दस की जगह ग्यारह बनाओगे तो आपको पुरस्कार बनाएगा, पुरस्कार मिलेगा। अगर आपने दस की जगह नौ बना दिए तो आपको दंड मिलेगा, मतलब हो सकता है आपकी सैलरी काट भी ली जाए, ठीक है। तो ये भी हो सकता है। टेलर ने और क्या सुझाया कि जिन वस्तु का उत्पाद उनके मानक के अनुसार, स्टैंडर्ड के अनुसार नहीं हो रहा है, उसमें मैनेजमेंट को ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेनी चाहिए। मतलब अगर आपको लगता है कि ये जो काम है इसमें आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल रहा है या इसका ठीक तरीके से लोग काम नहीं कर रहे हैं, तो फिर उसमें ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेना चाहिए, उसकी जगह कोई दूसरा काम, ठीक है, देखना चाहिए। उपरोक्त तकनीक के अलावा उन्होंने निम्न तकनीकों का भी विकास किया, जैसे कि व्यापार के प्रयोग में किए जाने वाले औजार, ठीक है, इसी के लिए फेमस भी है। औजार और साधन किस तरह के यूज़ किए जाने चाहिए, कार्यवाही और गतियों का मानकीकरण, अलग योजना विभाग की स्थापना, ठीक है, प्लानिंग डिपार्टमेंट भेजा, use of time saving tools, time saving tools बनाए जिससे जल्दी काम हो सके, आधुनिक लागत यंत्र, मॉडर्न कॉस्ट इंस्ट्रूमेंट, एक पथ निर्देशक यंत्र, पाथ गाइडेंस मैकेनिज्म, ठीक है, और मजदूरों के लिए निर्देशन कार्ड, ठीक है, इंस्ट्रक्शन कार्ड कि आपको कैसे काम करना है, ठीक है, कैसा गाइडेंस, आपको किस तरह से काम करना है। गाइडेंस का मतलब क्या हो गया, पथ निर्देशन, आपको एक ये मशीन चलानी है तो आपको ये ये चीज़ों का ध्यान रखना होगा। आधुनिक लागत यंत्र मतलब वक्त के अकॉर्डिंग आपको नए नए यंत्र इंस्ट्रूमेंट्स लाने चाहिए ताकि आपका काम और स्पीड से हो सके, ठीक है। चलिए, तो कई बार इसकी आलोचना की जाती है स्टूडेंट्स, आलोचना की जाती है वैज्ञानिक प्रबंधन की। क्यों आलोचना की जाती है? हेलो जी, इसकी आलोचना की जाती है कि पहला तो इसने इंसानों को मशीन समझ लिया, ठीक है, मशीन की तरह उससे व्यवहार किया, तो ये गलत है। और कारखाना स्तर पर जो निचला स्तर है, कामकाज का ध्यान केंद्रण उच्च स्तर के संगठनों की अपेक्षा के कारण इसकी आलोचना एक अधूरे सिद्धांत के रूप में की जाती है। मतलब इसने जो निचला स्तर है ना, उस पर ज्यादा ध्यान दिया, ऊपरी स्तर पर ध्यान नहीं दिया, ठीक है, निचले स्तर पर ज्यादा इसने ध्यान दिया। संगठन के मानवीय पहलू की आलोचना अनदेखी करी, ठीक है। मतलब मानव को एक यंत्र की तरह बना दिया कि वो काम पे काम करता जाए तो उसको अच्छा मिलेगा, अगर वो बीमार है या कुछ प्रॉब्लम है तो आप उसको पैसा काट रहे हो या फिर ऐसा कुछ, ठीक है। तो मजदूरों को एक यंत्र बना दिया, वो सिर्फ ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन चाहता है, ठीक है, उसका क्या बैड इफेक्ट पड़ेगा ह्यूमन पर वो ये नहीं देखता। मानवीय प्रेरणा को कम आंकने और अति सरल बनाने का कारण भी इसकी आलोचना की जाती है, ठीक है। मतलब भौतिक पुरस्कार के अर्थों में ही मानवीय कारकों को देख रहा है, मतलब एक इकोनॉमी मैन है तो भौतिक कारकों को इसने ज्यादा दिया, जबकि सामाजिक और मनोवैज्ञानिक कारण भी इम्पोर्टेंट होते हैं। जैसे कि कोई अगर आ, आ, किसी कंपनी के साथ जुड़ाव महसूस करता है तो कई बार फ्री में भी जो मजदूर होते हैं वो काम करते हैं, ठीक है। तो फ्री में भी मजदूर काम क्यों करते हैं? क्योंकि उनका सामाजिक या मनोवैज्ञानिक जुड़ाव उस कंपनी से हो जाता है। तो वो वाले कारक को इन्होंने अनदेखी कर दी। एकलवादी इनको बोला जाता है और एल्टन मेयो के हार्थन प्रयोग से ये खुलासा हुआ कि मजदूरी के व्यवहार की व्याख्या सामाजिक मनोवैज्ञानिक कारक भी उतने ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जितने की आर्थिक कारक। तो बाद में आए MP Follett, Peter Drucker, Sheldon, Chester Barnard, Chris Argyris ने मानवीय संबंध और व्यवहार को भी देखा, ठीक है, इस वजह से इनकी आलोचना की जाती है, ठीक है। क्यों की जा रही है? क्योंकि सामाजिक आर्थिक पहलुओं को भी बाकी उसने देखा। ट्रेड यूनियन, सबसे ज्यादा विरोध ट्रेड यूनियन ने वैज्ञानिक प्रबंधन का किया, क्योंकि मजदूर और मालिकों के बीच का जो अंतर था वो खत्म हो गया, मजदूर और मालिक ज्यादा कनेक्टेड हो गए एक दूसरे, क्योंकि आठ आठ जो है आपके कार्यात्मक फॉर्मेनशिप आ गए, तो सबसे अलग अलग निर्देश ले रहा है, तो ऑफकोर्स ट्रेड यूनियन अनावश्यक हो गए, ठीक है, लड़ाई झगड़ा होगा नहीं ट्रेड यूनियन, तो इस वजह से इन्होंने सामूहिक सौदेबाजी के सिद्धांत जो है उसको खतरा माना, ठीक है, यूनियनवाद के सिद्धांत से ये मेल नहीं खाता। अब कोई भी डाउट है स्टूडेंट इस टॉपिक में तो अभी आप मुझसे पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट, कोई भी सवाल इस टॉपिक में तो मुझसे पूछिए अभी। मेहनत करेगा, यस बिल्कुल रुखसार, वो मेहनत ही करेगा।
ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही। I hope so कि आपको ये क्लास जो है वो पसंद आई हो। प्लस और आइकॉनिक दो प्लान है स्टूडेंट आपके पास। प्लस में आपको लाइव क्लासेस मिलती है, वीकली टेस्ट, स्ट्रक्चर्ड कोर्स और अनलिमिटेड एक्सेस, मतलब सारे क्लासेस, सारे एजुकेटर का एक्सेस आपको मिल जाता है। ठीक है, अनलिमिटेड एक्सेस मतलब सारी क्लासेस का एक्सेस आपको मिल जाता है एक ही कोड BS10 से। और पर्सनल आइकॉनिक में आपको प्लस के साथ साथ personal coach, study planner, study material, expert guidance और टेस्ट एनालिसिस मिलता है। ठीक है स्टूडेंट, मेरा कोड याद रखिएगा BS10 मेरा कोड है एंड Barkha 2022 भी मेरा ही कोड है। जो भी कोड आपको पसंद हो वो कोड आप लगा के Subscription ले सकते हैं। ठीक है, अपने फ्रेंड्स को भी रिकमेंड कर सकते हैं। एंड फ्री स्पेशल क्लास भी होती है स्टूडेंट, उसको भी आप ले सकते हैं एकदम फ्री, उसके लिए भी ये कोड आप अप्लाई कर सकते हैं। और मेरा कोड अनअकैडमी के किसी भी Subscription में आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye.